हाय स्टूडेंट, मैं आप लोगों को इस वीडियो में B double E basic electrical engineering के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। पहला क्वेश्चन है, गैसों में धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? ऑप्शन नंबर ए है केवल इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन नंबर बी है केवल धनात्मक आयन, ऑप्शन नंबर सी है इलेक्ट्रॉन और धनात्मक आयन, ऑप्शन नंबर डी है इलेक्ट्रॉन धनात्मक आयन और ऋणात्मक आयन। तो इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। धारा का प्रवाह के लिए इलेक्ट्रॉन, धनात्मक आयन या ऋणात्मक आयन कोई भी हो, उनके द्वारा धारा आसानी से प्रवाह हो जाएगी। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर टू, ठोसों में धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? ऑप्शन नंबर ए इलेक्ट्रॉनों इलेक्ट्रो, ऑप्शन नंबर बी है इलेक्ट्रॉन और आयन, ऑप्शन नंबर सी है परमाणु, ऑप्शन नंबर डी है न्यूक्लियस। तो इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका पहला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर थ्री, करंट के प्रवाह के लिए न्यूनतम आवश्यक है a voltage source, a resistance and a switch. जैसा कि एक करंट प्रवाह के लिए ज़रूरी नहीं है कि स्विच हो, रेजिस्टेंस हो, ठीक है, तो वोल्टेज सोर्स तो होना ही चाहिए, बट ये कैंसिल हो जाएगा क्योंकि रेजिस्टेंस स्विच के हमें कोई ज़रूरी नहीं है। तो नेक्स्ट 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 बात कर लेते हैं, बी ऑप्शन पढ़ते हैं, a voltage source a conductor. हाँ, एक वोल्टेज सोर्स होना चाहिए प्लस एक कंडक्टर चालक होना चाहिए जिसमें धारा आसानी से प्रवाह हो सके। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। और आप देखते हैं ऑप्शन नंबर सी, आप पावर सोर्स आ बल्ब। तो करंट प्रवाह के लिए कोई ज़रूरी नहीं कि बल्ब ही हमारे पास हो, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, विद्युत धारा का पता लगाने वाला उपकरण कहलाता है। A volt meter, rheostat, watt meter, galvanometer. तो विद्युत धारा को पता लगाता है गैल्वेनोमीटर। ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, विद्युत दाब को भी कहते हैं प्रतिरोध, पावर, वोल्टेज। तो विद्युत दाब को कहते हैं वोल्टेज। वोल्टेज क्या होता है? वोल्टेज एक इलेक्ट्रिक प्रेशर है या विद्युत दाब है जो इलेक्ट्रॉनों द्वारा उत्पन्न होता है और इलेक्ट्रॉनों पर ही लगता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से या निम्नलिखित में से कौन सा एम्पियर सेकेंड इकाई हो सकता है? Reluctance, charge, power, energy. तो ऑप्शन नंबर आपका, ठीक है, बी सही हो जाएगा, एम्पियर सेकेंड, क्योंकि क्यू इक्वल टू क्या होता है? I T, ठीक है। आई क्या है आपका? करंट है, टी क्या है? टाइम। तो करंट का फार्मूला, वो सॉरी, जो यूनिट होती है, इकाई होती है, वो एम्पियर होती है, और टाइम का टाइम का क्या होता है, सेकंड हो जाता है। इस वजह से क्या हो जाता है, एम्पियर सेकेंड। बात कर लें रिलेक्टेंस। रिलेक्टेंस क्या होता है? रिलेक्टेंस का जिस प्रकार हमने पढ़ा था इलेक्ट्रिक सर्किट में प्रतिरोध होता है जो धारा का विरोध करता है, उसी प्रकार से मैग्नेटिक सर्किट में रिलेक्टेंस क्या करता है, फ्लक्स के प्रवाह को विरोध मतलब रोकता है, नहीं जाने देता है। ठीक है, चार्ज तो आप जानते ही हैं, पावर के बारे में जानते हैं, एनर्जी के बारे में भी जानते हैं। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, question number six seven. Fuse तार की रेटिंग हमेशा डैश में व्यक्त करते हैं। नंबर ऑप्शन नंबर एक है ampere hours, option number B है एम्पियर वोल्ट, सी है K W H, option number D है एम्पियर। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। हमेशा फ्यूज तार की रेटिंग जो की जाती है एम्पियर में की जाती है। Okay guys, question number eight करते हैं। शक्ति का मात्रक है हेनरी, कूलम, वाट, वाट घंटा। तो पावर का जो यूनिट होता है आपका वाट होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। Temperature coefficient of resistance is expressed in terms of, तो कह सकते हैं प्रतिरोध का ताप गुणांक किसमें होता है? तो प्रतिरोध का ताप गुणांक आपका ओम्स पर ओम डिग्री सेल्सियस पर होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। One newton metre is same as one watt, one joule, five joules, one joules per second. तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, joule. Okay guys, next question की बात कर लें। इलेवन, निम्न में, निम्न, निम्नलिखित में से किस पदार्थ की प्रतिरोधकता सबसे कम है? जिंक, लेड, लीड लिखा है इसमें लेड कर लेना, पारा, कॉपर। तो प्रतिरोधकता सबसे अच्छा जो चालक है यहाँ पर आपका कॉपर है, तो कॉपर की जो रजिस्टिविटी होगी, प्रतिरोधकता होगी, वो लो होगी, तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। निम्नलिखित में से किसके पास नकारात्मक ताप गुणांक हो सकता है? चांदी के यौगिक, तरल धातु, धातु मिश्र धातु, इलेक्ट्रोलाइट। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। ठीक है, ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रतिरोध के पूर्ण माप के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग या उपयोग किया जा सकता है? लॉरेंज मेथड, रिले विधि, ओम का नियम, व्हीटस्टोन ब्रिज। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला करते हैं।
निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक ताप गुणांक नहीं है? तो पहले सबसे बात कर लेते हैं कि जो चालक होते हैं, कंडक्टर जिसे बोलते हैं, चालक, ठीक है, कंडक्टर का जो ताप गुणांक होता है, टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है। और जो आपके अर्धचालक होते हैं, semiconductor, semiconductor plus insulator, insulator material होते हैं, उनका जो ताप गुणांक होता है वो निगेटिव होता है, ये बात याद रखिए, ठीक है। तो चलते हैं ऑप्शन कहाँ हो जाएगा, यहाँ पर देखिए ये हमारा क्या है, ठीक है, देख सकते हैं एल्यूमिनियम क्या है, कंडक्टर है, तो इसका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होगा वो आपका पॉजिटिव होगा, तो ये आपका नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। पेपर जो है आपका इंसुलेटर, इंसुलेटिंग मटेरियल है, रबड़ भी और माइका भी, ठीक है, मीका लिखा पर माइका होता है, ठीक है, माइका, ओके। तो इस तीनों क्या है आपका इंसुलेटिंग मटेरियल है, मतलब इंसुलेटर है, अचालक जिसे बोलते हैं। तो इनका सभी का क्या होगा, जो ऋणात्मक ताप गुणांक होगा वो निगेटिव होगा, तो ये एल्यूमिनियम अलग है तो इसका पॉजिटिव होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला करते हैं, बिजली का सबसे अच्छा कंडक्टर कौन सा है? Iron, silver, iron, silver, copper <clears throat> और कार्बन। तो सबसे अच्छा बात कर लें जो कंडक्टर होता है सिल्वर होता है, चांदी, ठीक है। <clears throat> Next question की बात कर लें, बिजली के बल्ब का फिलामेंट बना होता है, option number A carbon, option number B है एल्यूमिनियम, सी है टंगस्टन, डी है निकिल। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? कार्बन का। आजकल की बात कर लें तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, टंगस्टन, ठीक है। पहले जो बनाया जाता था कार्बन का भी पहले बनाया जाता था, जो फिलामेंट बल्ब के बनाए जाते कार्बन, ठीक है, टंटालम दूसरा था टंटालम, तीसरा था आपका कह सकते हैं, ठीक है, ये टंगस्टन का बनाया जाता था, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें तो आजकल आपका यही सही हो जाएगा, मोस्टली इसकी जो कार्बन वगैरह का यूज नहीं करते हम, हालांकि, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह करते हैं, निम्नलिखित में से किस सामग्री में प्रतिरोध का नकारात्मक ताप गुणांक होता है? कॉपर, एल्यूमिनियम, कार्बन, ब्रास। तो यहाँ पर निगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट की बात की गई है, तो किसका होता है? ये कंडक्टर है, ये भी कंडक्टर है, ये भी कंडक्टर है, ये मिश्र धातु है, पर जो कार्बन है वो हमारा क्या है, सेमीकंडक्टर है, ठीक है। तो ये क्या है, जब सेमीकंडक्टर है तो इसका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होगा वो नेगेटिव होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से किस सामग्री में प्रतिरोध का लगभग शून्य तापमान गुणांक है? तो मैग्नीज, चीनी मिट्टी के बर्तन, कार्बन, कॉप। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा, मैग्नीन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, वह पदार्थ जिसमें बड़ी संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं और प्रतिरोध प्रदान करते हैं, इलेक्ट्रॉन कहलाता है। कहलाता है क्या कहलाता है? इंसुलेटर कहलाता है, कंडक्टर कहलाता है, अर्धचालक या कंडक्टर। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा, कंडक्टर कहलाता है। ओके गाइस, इंसुलेटर क्या होता है? देखो अगर बात कर लें इंसुलेटर के बारे में, ठीक है, तो इसमें जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नगण्य होते हैं, निगलेक्ट होते हैं, ठीक है, इनमें धारा प्रवाह नहीं होती है, ठीक है, धारा का प्रवाह नहीं होता। इसकी रजिस्टिविटी हो गया होती है हाई होती है, रजिस्टिविटी हाई होता है, इसका रजिस्टेंस भी हाई होता है, ठीक है। इनकी चालकता क्या होती है? शून्य होती है, ठीक है। प्लस बात कर लें कंडक्टर की बात कर लें, ठीक है, तो इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन संख्या हाई होती है, करंट आसानी से प्रवाह हो जाता है, इसकी रजिस्टिविटी लो होती है, ठीक है। बात कर ले इसका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, ताप गुणांक होता है, वो पॉजिटिव होता है और इसका क्या होता है? नेगेटिव होता है। तीसरा है आपका अर्धचालक, इसका भी टेम्परेचर कोफिशिएंट नेगेटिव होता है, पर इसमें जो धारा होती है रुक रुक के प्रवाहित होती है, ठीक है। इसमें जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं चालक से कम और अचालक से ज़्यादा होते हैं। इंडक्टर की बात कर लें, ठीक है, तो ये भी आ, इसका जो फार्मूला होता है, ठीक है, एनर्जी एब्जॉर्प्शन का one upon two L I square, ठीक है, ये इसका यूनिट होता है। आजकल जो इंडक्टर होता है, इंडक्टर का हम यूज बस बार, बस बार सब स्टेशन में या कह सकते हैं जनरेटर, उनके सीरीज में ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। ये क्या करता है, जो शॉर्ट सर्किट करंट होता है उसकी लिमिट को मेंटेन रखता है, मतलब बढ़ने नहीं देता है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर का प्रतिरोध लगभग होता है पचास ओम, पच्चीस ओम, दो सौ पचास ओम या एक हज़ार ओम। तो मानव शरीर का जो रेजिस्टेंस होता है एक हज़ार ओम होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों समझ में आया होगा। अगर कोई भी पॉइंट समझ में नहीं आता तो आप हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट कर दिएगा, हम बता देंगे।